अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to humare vlogs।
अस्सलाम वालेकुम everyone.
कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपने घरों पे सेफ़ होंगे।
तो आज हम आप लोगों के लिए एक बहुत अलग सी वीडियो लेकर आए हैं। आज हम आप लोगों के लिए करने जा रहे हैं एक food review और इस चैनल पे हम पहली बार food review आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। अगर आप लोगों को इस तरह की फूड रिव्यूज़ की वीडियोस देखनी है आगे तो हमें ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा, हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, ताकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरह की इंटरेस्टिंग और बहुत मज़ेदार सी वीडियोज़ लेकर आते रहें, फूड रिव्यूज़ लेकर आते रहे हैं, क्योंकि हमने सोचा food review भी हम लोगों को आपके साथ शेयर करना चाहिए ताकि क्या कहते हैं आप लोगों की भी नॉलेज में थोड़ा इजाफ़ा हो और आप लोगों को भी थोड़ी सी आसानी हो जाए कि कोई किसी भी जगह जाके आप कौन सा खाना खा सकते हैं और कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी है, उसके प्राइस क्या हैं, इसके रिव्यूज़ क्या हैं, वो सारी चीज़ें हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे आगे भी इंशाअल्लाह, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
food reviews, enjoy.
तो चलिए ये स्टार्ट करते हैं अपना रिव्यू। और हम इधर गए थे देसी चाट कॉर्नर पे, वहाँ से हमने ऑर्डर किए थे meethay dahi baray और इसके साथ हमने ऑर्डर किया था gappa chaat, या फिर आप इसको कह सकते हैं raj kachuri, और एक और नाम से इसको कहा जाता है तो गोला गप्पा भी कहा जाता है इसको।
गोला गप्पा,
तो ये हमने ऑर्डर किया था और ये टू टेन का था, chaat शायद वन सेवेंटी रुपीज़ की थी। लेकिन हम दोनों को दोनों चीज़ें बहुत अच्छी लगी। इनका दही भी अच्छा था, क्वांटिटी अच्छी थी। एक बंदा नहीं खा सकता पेट भर के, अगर बहुत ज़्यादा भूखा है कोई ना, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है तो तो एक बंदा खा ले तो उसका पेट भर जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में होती है और ये काफ़ी बड़ी होती है। तो ये चार लोगों में हमने एक ही ली थी और ये क्या कहते हैं पूरी फुल थी, मतलब इसमें क्रंच भी अच्छा था, इसमें मिठास और मसाले वगैरह हर चीज़ बैलेंस थी। ऐसा नहीं था कोई कोई भी चीज़ ज़्यादा है या फिर कम है। बाज़ जगह पे ऐसा होता है ना आपको एक्स्ट्रा चीज़ लेनी पड़ती है, यहाँ पे हमें कुछ भी चीज़ एक्स्ट्रा लेनी नहीं पड़ी क्योंकि हर चीज़ उन्होंने बहुत आ, क्या कहते हैं मुनासिब डाली हुई थी।
चने थे, आलू,
इसमें चने भी थे, आलू भी थे और कुछ सेव वगैरह डाले हुए थे उन्होंने, पापड़ी भी ऐड की हुई थी।
सेव,
तो मतलब एक कंप्लीट chaat का आप कह लें कॉम्बो था जो कि बहुत मज़ेदार था, हम लोगों को बहुत पसंद आई। और क्या कहते हैं आप लोग जाएँ तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है ये, आप लोग जाएँ तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके बाद हम लोगों ने ये आ, meethay dahi baray एंजॉय किए थे, ये भी बहुत अच्छे थे। ये माश की दाल के थे, इसके ऊपर उन्होंने क्या कहते हैं पापड़ी डाल के दी हुई थी, थोड़े से सेव डाले थे। एक मतलब दही बड़ों में क्रंच आना चाहिए ना, तो उस, उतना क्रंच था, ये भी बहुत मज़ेदार थे। फिर उसके बाद हमने hardees से डील ऑर्डर की थी और ये डील थी कुछ फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ की, मतलब सिक्स हंड्रेड की डील थी, जिसके अंदर दो burger थे, स्टेक burger था और एक chicken burger था। सही है, फ्राइज़ थी और उसके साथ दो ड्रिंक्स थी। लेकिन मुझे ये डील अच्छी नहीं लगी, मुझे hardees के बर्गर्स नहीं अच्छे लगते हैं।
क्यों नहीं अच्छे लगते मुझे नहीं पता, ये सेकंड एक्सपीरियंस था हमारा। लेकिन मेरे हिसाब से इनका पोर्शन साइज़ बहुत कम था, सॉस ना होने के बराबर था, हल्का सा स्प्रेड हुआ हुआ था। मतलब बर्गर्स के अंदर सॉस वगैरह ये सब चीज़ें होती हैं तभी आपको मज़ा आता है। हल्का सा नीचे बस एक उन्होंने एक लेटस का लीफ लगाया हुआ था और ज़्यादा कुछ ऐड नहीं किया हुआ था। और फिर उसके बाद क्योंकि वो खा के हमारा पेट नहीं भरा था, हमने अपना इधर एक क्या कहते हैं pizza ऑर्डर किया था। तो इधर भी इन लोगों के पास डील आई हुई थी, हमने डील में से ही ऑर्डर किया था जो कि थी सेवन फोर्टी नाइन रुपीज़ की, मतलब साढ़े सात सौ रुपये का आपको थर्टीन इंच का pizza मिल जाएगा यहाँ से। और इनकी डील्स काफ़ी अच्छी थी।
फ्लेवर
फ्लेवर जो था इसका हमने मंगाया था हैबेनेरो और इसके साथ इन्होंने रेंच सॉस दिया था। तो इनका pizza जो था मेरी तरफ से आपको लोगों को हाईली रिकमेंडेड है, आप लोग जाके आंख बंद करके ऑर्डर कर सकते हैं और खा सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर था इसका। और क्या कहते हैं, इनकी ब्रेड बहुत अच्छी थी, ब्रेड के अंदर भी स्टफिंग हुई हुई थी और जो वेजिटेबल्स और चीज़ वगैरह डाला हुआ था।
चीज़ की।
चीज़ अच्छा इस वाले pizza में थोड़ा कम होता है, लेकिन जो वेजिटेबल और स्टफिंग थी वो फुली लोडेड था। और वेजिटेबल्स इनकी फ़्रेश थी, सबसे अच्छी बात ये थी। और ब्रेड भी अच्छी थी। अगर आपकी pizza की ब्रेड अच्छी नहीं है ना तो आपको pizza खाने में ज़रा भी मज़ा नहीं आएगा। फ्रेश थी और बहुत अच्छी थी, तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये pizza. और हाँ, फ्लेवरफुल था।
फ्लेवरफुल था। इसकी ब्रेड में भी स्पाइसेस थे।
इसकी ब्रेड के अंदर भी स्पाइसेस थे, मतलब ब्रेड भी ना फ्लेवरफुल थी, ब्लेंड नहीं थी। ऐसा नहीं था कि उस वो ब्लेंड हो, उसका अलग ही फ्लेवर हो। बाज़ वक़्त ऐसा होता है ना कि बच्चे जो होते हैं वो ब्रेड नहीं खाते हैं, वो छोड़ देते हैं, लेकिन ये वाली ब्रेड मेरा नहीं ख्याल कोई छोड़ता होगा। और हम लोगों ने तो खैर हम लोग ब्रेड्स वगैरह खाते हैं, छोड़ते नहीं हैं, लेकिन ये इनकी ब्रेड बहुत अच्छी थी और इसका क्रस्ट अच्छा था, तो बहुत मज़ेदार था ये pizza. इसके ऊपर सॉस उन्होंने डाल के दिया हुआ था। और ये देखिए इसके साथ इन्होंने इसकी जो ब्रेड के कॉर्नर्स थे उसके अंदर चीज़ स्टफ़ हुआ हुआ था या फिर कोई सॉस स्टफ़ हुआ हुआ था, जो कि बहुत मज़ेदार लग रहा था। और हमारी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, आप लोग जाएं तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस pizza को या कोई भी फ्लेवर जो आपको पसंद हो, क्योंकि इन लोगों का pizza बहुत अच्छा था। अच्छा, हमने ये ब्रॉडवे से मंगवाया था pizza और इसके प्राइस थे कुछ सेवन साढ़े सात सौ रुपये का था, सेवन फोर्टी नाइन रुपीज़ की डील थी। और इस pizza के साथ कोई भी ड्रिंक वगैरह कुछ भी ऑफ़र नहीं थी, तो ड्रिंक्स वगैरह हमें अलग से ही लेनी पड़ी थी। और आप लोग जब भी लकी वन लकी वन मॉल जाएं तो वहाँ पे ड्रिंक्स वगैरह आपको खुद ही परचेज़ करनी पड़ती हैं मोस्टली, और ड्रिंक्स के प्राइस डबल होते हैं। थोड़ा सा मेरे लिए अजीब था कि डबल प्राइस में वो लोग दे रहे थे, जो बाहर आपको जिस प्राइस में मिलती है उससे डबल प्राइस आपको पे करने पड़ेंगे। खैर इतना तो खैर चलता है, इतने सारे खाने के साथ हम लोगों ने फूड बहुत enjoy किया। और आज का ये रिव्यू आप लोगों को कैसा लगा तो ज़रूर बताइएगा। ये फ़र्स्ट है, इतना अच्छे से नहीं बना हुआ मुझे पता है, आ, लेकिन क्या कहते हैं मैंने कोशिश की है आप लोगों के लिए एक फूड food review बनाने की। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम और अच्छे से बनाने की कोशिश करेंगे और आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो व्यूअर्स, ये था आज का हमारा व्लॉग। I hope आप लोगों को अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको ये वीडियो। हम दोनों को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।